आईपियल में खिलाडियों को अपना खेल दिखाने का जबरदस मौका मिलता है और ऐसे बहुत से खिलाडी हैं जिन्होंने आईपियल के जरिये अपने खेल करियर को चमकाया है लेकिन आज का मामला जरा हट के दिखाई दे रहा है क्योंकि सुमवार को सन्राइजर्स हैदराबाद और गुजराट टाइटन्स के बीच खेले गए मैच में एक गेनबास के नाम एक ऐसा रिकॉर्ड दर्ज हुआ कि जिससे हर खिलाडी बचना ही चाहेगा तो चलिए बताते हैं आपको उस खिलाडी के बारे में लेकिन उससे पहले आईपेल के हर लेटिस्ट अपडेट पर अपनी पैनी नजर बनाये रखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें सुमवार को सुन्राइजर्स हैदराबाद और गुजराइ टाइटन्स के बीच हुआ मैच रोमाच से तो भरपूर रहा लेकिन खिलाडी भुवनेश्वर कुमार की गेनबाजी टीम के लिए जरब भारी पड़ गई दरसल कल के मैच में पहले ही ओवर में टीम के तेज गेनबाज भुवनेश्वर कुमार ने 11 रन वाइट के दौर पर सामने वाली टीम के नाम कर दिये टीम के लिए ऐसा शुरुवाती ओवर किसी खत्रे की घंटी से कम नहीं था लेकिन फिर भी सुन्राइजर्स हैदराबाद ने मैच में जीत हासिल कर ली ऐसा कहा जा सकता है कि सुनराइजर्स हैदराबाद के IPL यतिहास में यह सबसे महंगा शुरुवाती ओवर रहा और भुवनेश और कुमार के नाम शुरुवाती ओवर में सबसे ज्यादा रन देने का रिकॉर्ड दर्च हो गया लेकिन आपको बता दें कि ऐसा ही एक और रिकॉर्ड एक खिलाडी के नाम पर भी दर्च है आईए जानते हैं बात करेंगे साल 2015 की जब साउथ अफरिका के खिलाडी डेल्स टेन ने RCB के खिलाफ अपने पहले ओवर में 17 रन कवाए थे इसलिए उनके नाम यह रिकॉर्ड पहले से ही दर्च है इस खिलाडी के बाद इस रिकॉर्ड में भुवनेशर कुमार का नाम लिया जाता है क्योंकि इससे पहले भी खिलाडी ने साल 2017 के IPL में के के खिलाफ अपने पहले ओवर में 13 रन कवा दिये थे IPL 2022 के आक्शन में भुवनेशर कुमार को सन्राइजर्स हैदराबाद ने 4.20 करोड रुपे में खरीदा था यह खिलाडी साल 2014 से 21 तक इसी टीम का हिस्सा रहे हैं जिनका बेस प्राइस दो करोड था लिकिन फ्रेंचाइजी ने उन्हें उससे दो गुनी कीमत पर खरीदा कल के मैच में केन विलियम सन्ने आर्द शतक की अपारी खेली वहीं दूसरी और निकोलासन पूरन की बल्ले बाजी ने भी टीम की जित को पका कर दिया आपको बता दें कि विलियम सन्ने अपनी कल की पारी में दो चौके और चार छखके लगाए इसलिए कल दर्शकों की नजर खास दोर से केन विलियम सन्न पर हिट्टी की रही भुवनेश्वर कुमार की गेंदबाजी यू तो अक्सर खिलाडियों पर भारी पड़ती है लेकिन उनके नाम यह रिकॉर्ट आ जाने से उनके खेल पर क्या असर देखने को मिलेगा यह तो आने वाले मैचेस में ही पता चल पाएगा तब तक के लिए IPL की ताज़ा तरीन खबरों के लिए बने रहें दावोकल नियूज हिंदी के साथ